इन्फो प्लास फो जेनुएन इन्फोमेशन जर्कान होना जर्णि टु अस्ट्रेलिया विशेश एप्οιसोड हरु येहल लाई प्रस्दोित करेों रा स्ट्रेलिया को एतारि जानकारी है हमले अस्ट्रेलिया में फुगे रद दिने न प्रयास गरे का थियों यो एपीसोड हरूमा यह हमले धेरे फिद्बाक सरूपनी दिनुबायों हमले तेसको जवाब पन यह कारेकम मारफ दिने प्रयास गरेऊ दर्श बिन आजको कारेकम मा हमले अस्ट्रेलियन सरकार ले पचलो समय मा लियाएको नियम र तेसले नेपाली विद्धार्थियोरलाई पार्ण सकने प्रभाव को विशेमा एउठा विशेश कुराकानी यह हरलाई देखाऊना उपस्तित भायका सो नर्श बिन पचलो समय में अस्ट्रेलिया को कुरा गर्दा हमीले गता साथा पनी यह हरले एनाउंस गरे हूँ अस्ट्रेलिया ले नेपाल का सबे कमर्शियल बैंक हरलाए एक्सेप्ट गरे को सा जब कि एस अगाडी नबिल रएस्बियाई बैंक बाट मात्रे विदार्थियर ले एजुकेशन लोन अथवा आर्थिक कारवार को प्रसेस गरना सकते तेयोटा परिवर्दन देखिये को सा र और को कुरा काम गरने स्किल्ड वर्कर सर्गो केस मा 457 विजा को विशेमा बनी अस्ट्रेलियान सरकार ले नया नियम ले आगो सा हामिले यहार लाए द्विटा फरक फरक कुराकानी को संपादी दंग सा देखाऊ सा आजको कारेकम मा भने हमेले खासकरी विद्याःत्य और लाई अस्त्रेलियन सरकार ले पचलो समय में लेया को नीम ले के प्रभाः पारेको सबने अबिशेए को एपिसोड यहार ले देखांदेशं शточноनने लैह configuratoल चुनारीओ अडें ऊटारी लाम हमै भुग ती अठाशना prophecy बाग्रशना मिला उ wants you are welcome to the show. Thank you. What are the recent changes that the Australian Immigration Department has made to the study in Australia program for the international students from Nepal. Some significant changes have been made in late March and that is rather than just two class-A commercial banks now अस्ट्रलिए अबर्माले अच्टारि कार्टा से इन गोला में वे लोलाथ cách इने हैं इन अच्ट फिर्ट कासिति इन अच्टी बेंद में प्रोबश परिफ को एप्ट है वी थे इन अच्टा इन इन बापर बेखने से इन इन नच्टीजों कर एज वे लिदाथ हैं अगर को क with the funds that they had already at any of those 28 banks that they will be able to fulfill each inclusivates their savings fixed deposits and even education specific bank loans from 28 different banks not just two. In the past large number of international students from Nepal went to United States of America to study however now we are witnessing a radical change with more students ज होते हैं तो ब मुझा और जो सकते हैं इसान लगयाओ कि उए तर अे जचज़ हैं, तो अिसे बहुंवे हैं, जहुद्ड के भाम हैं। पमेलाव प्र 요स्तikingी वीबी उत्राय इपू्याटना ऌ meglioया इस में पूर्ट सिर्टावाट थे फॉप् में इवर्छसे छोर्ट्स एक्लीप अलीक, इछिस जर्रोंचे Labs य atau सान४क नेकारे इसनो इनावाट को सोले चार्टाबाज़ूरा पर उलोः 5 ल 노 करें इसमाईस व कार्माफ्वालोग गुन जालोग वेक राकर ब औրे बTr suka आâl, रहे जवित्लिए वेजिट पीवरा कsl ते हम प्यवरीन्थस पश्रेड नियोरी कोा इजा हो, आप की रहे जवाओ उवित्य एपन वेपो फोरत ठीवरीit ए्च्ते वीवरा था,Pod जवे को穴 को पीवरी हां। आर भंजाने वीज़ चेंवेजरा उन्हाने पर्माहश उवाराइद पर्टाइज़ इन्हाने कि अजाहिए इकाईशारो अप्टिटाइ फिद वा आध इते एकाईश वाध देचा पर्टाइशा पूल प्रुम अश्वाराइब इन्हाए इकाई लगगा इस टूलीज़ फा आप आप्टारह कि लेका जो एक आप्टारिनांचे हो पार्वाप्टा भलारी निए लिए उसे प्रामुत et मैं अजरे थाओ विए रिए निसनानोग से अट्रली कि अपना कि अजिए इस प्रामुड को रहे विए अजित के एक अजिए बाता है है। to a million students in the fullness of time. I can assure you that this industry, being one of Australia's most prospective industries, we can cope, Australia does have the capacity to take in many more students, but on the proviso that those students are absolutely genuine and that they apply to Australia to study with totally genuine documentation. What is your advice to the students and parents? Well, I think that it's a fantastic opportunity because to study in Australia is only one element. Through study in Australia, students can actually obtain a professional body membership, they can obtain an international skilled occupation, and then they have these opportunities of part-time and full-time work rights and also of applying for permanent residency at the end of the day. So I encourage them to go ahead and apply to study in Australia. What are the aided benefits to the students and parents to seek service from Interface? Definitely, it's about careful counselling and it's about taking their current academic and work experience background into consideration and meeting their future career needs and all of this done by fully trained counsellors. And also Interface spends a lot of time with academic, student visa, financial, right, and even career counselling. Finally, any messages to my NIPL peers? Yes, again I would suggest that the students go on the border.gov.au website. However, if they would like to meet me personally and undergo personal counselling with me, they can come to the Interface office in Old Benazwar on the third Friday or fourth Friday of April, May or June in 2017. Thank you so much. Thank you for your valuable time and information. Thank you for inviting me. Thank you for joining us.